d block एवं f-ब्लॉक के तत्वों के सभी महत्वपूर्ण बहुविकल्पीय प्रश्न जो पिछले कई बार board exam में पूछे गए हैं और जिनके इस बार भी पूछे जाने के चांस ज़्यादा हैं, वह प्रश्न इस वीडियो के माध्यम से आप सभी को हम कराने जा रहे हैं। इससे पहले हमने इस पार्ट से पहले यूपी board exam 2024 के लिए जितने चैप्टर निर्धारित हैं उन सारे चैप्टर के बहुविकल्पी प्रश्न करा दिए। तो क्या सर केवल बहुविकल्पी प्रश्न ही आप कराएंगे? नहीं, अति लघु उत्तरी, लघु उत्तरी और पाँच नंबर वाले प्रश्न भी कराएंगे। थोड़ा धैर्य बनाइए और मेरा कंटेंट पूरा तैयार कर लीजिए। आपको सत्तर में, मैं सत्तर तो नहीं बोलूँगा, लेकिन सत्तर नंबर में आप साठ के ऊपर नंबर जरूर प्राप्त करेंगे यदि आपकी तैयारी इस तरह से होती है। तो चलो बच्चों, वीडियो की शुरुआत करते हैं। यूपी board exam 2024 class twelfth chemistry की अगर बात करें बहुविकल्पी प्रश्न, तो कौन से चैप्टर से आज हम बहुविकल्पी प्रश्न लेने जा रहे हैं? d block एवं f-ब्लॉक के तत्व के। बच्चों d ब्लॉक और f-ब्लॉक के तत्व की में जो आपका पहला क्वेश्चन है उसमें लिखा है संक्रमण तत्वों में फोर डी श्रेणी का तत्व लिखा है, जबकि तत्व होगा संक्रमण श्रेणी में फोर डी, सॉरी संक्रमण तत्वों में फोर डी श्रेणी का तत्व है सैंतीस ए, सैंतालीस बी, सत्तावन सी, तीस डी। इसका क्या मतलब है? यानी जिस तत्व का परमाणु क्रमांक सैंतीस है वो फोर डी का है, या फिर जिसका सैंतालीस है वो फोर डी का है, या फिर जिसका सत्तावन का है वो फोर डी का है, या फिर जिसका तीस है वो फोर डी का है। देखिए आपको मालूम होना चाहिए कि जो डी वाला ब्लॉक है उसमें चार श्रेणी है, जिसमें पहली श्रेणी थ्री डी होती है, दूसरी श्रेणी फोर डी होती है, अगली वाली फाइव डी, फिर अगली वाली सिक्स डी, जिसमें ज़्यादा महत्वपूर्ण थ्री डी और फोर डी सीरीज मतलब की सीरीज श्रेणी के तत्व होते हैं। इन्हीं से ज़्यादा क्वेश्चन भी एग्जाम में बनते हैं। तो थ्री डी सीरीज की बात करें, थ्री डी श्रेणी की बात करें, तो वह श्रेणी स्टार्ट होती है आपका इक्कीस से। इक्कीस वाला जो तत्व है आपका स्कैंडियम, और तीस पर समाप्त होती है जिंक पर। और फोर डी सीरीज स्टार्ट होती है परमाणु क्रमांक आपका उनतालीस से। उनतालीस है आपका इट्रियम, फिर उसके बाद जर्कोनियम, इस तरह से आगे जाएगा और उनचास पर समाप्त होगी कैडमियम पर। तो थ्री डी बीस से तीस पर समाप्त हो रही है, बीस परमाणु क्रमांक से लेकर तीस परमाणु क्रमांक तक, वो थ्री डी सीरीज होती है। और फोर डी सीरीज जो है उनतालीस से उनचास परमाणु क्रमांक तक आपका चलती है। तो इसमें उनतालीस और उनचास के बीच में कौन सा है अगर देखा जाए तो ये वाला ऑप्शन नंबर बी। तो ये प्रश्न आप इस ये ये वाला जो जवाब है ये सही जवाब हो जाएगा। अच्छा बच्चों, अगला प्रश्न हमारा है निम्न में संक्रमण धातु ऑक्साइड जो है लौह चुंबकीय गुण दर्शाता है। एम एन ओ टू जो मैग्नीज ऑक्साइड है, टी आई ओ टू जो टाइटेनियम ऑक्साइड है, बी, बी ओ टू जो वेनेडियम का ऑक्साइड है, या सी आर ओ टू जो क्रोमियम का ऑक्साइड है। तो देखिए लौह चुंबकीय आपका जो पदार्थ होगा वो मतलब कि बोला जाएगा जिसमें अयुग्मित इलेक्ट्रॉनों की संख्या ज़्यादा होगी। तो इन सब में देखिए मैग्नीज की बात करें तो मैग्नीज जो है, जो आपका थ्री डी सीरीज स्टार्ट होता है उसका आ, उसमें जो है मैग्नीज की बात करें तो इसमें अगर आप ये जो एम एन ओ टू बना है इसमें जब मैग्नीज का आप इलेक्ट्रॉनिक विन्यास करके देखोगे तो उसमें इलेक्ट्रॉन उतने अयुग्मित नहीं होंगे, क्रोमियम में आपको ज़्यादा अयुग्मित इलेक्ट्रॉन देखने को मिलेंगे, इसलिए आपका यहाँ पर जो सही जवाब बैठेगा वो कौन सा हो जाएगा, क्रोमियम अल्लाह <clears throat> ठीक, क्रोमियम ऑक्साइड जो है जो है इसका सही जवाब हो जाएगा। नंबर नेक्स्ट, संक्रमण धातु जो परिवर्तनशील अवस्था नहीं दर्शाती है वह है, देखिए टाइटेनियम भी दर्शाता है, आपका यहाँ केवल टी लिखा है जबकि ये टाल्टेनम है, टाल, ठीक, हालांकि टी से तो कोई वो नहीं होता, यहाँ पर टी आई होना चाहिए, तो ये आपका जो है टी आई होगा, फिर वी, फिर एफ ई, फिर जिंक। तो जिंक जो है केवल एक वैलेंसी शो करता है, वो है प्लस टू, बाकी सब एक से अधिक वैलेंसी शो करते हैं, आप सभी को मालूम होना चाहिए, इसलिए जिंक जो है वो परिवर्तनीय, परिवर्तनशील अवस्था नहीं दर्शाती है। नंबर नेक्स्ट आपका है कि इस संक्रमण तत्व का घनत्व उच्चतम है। आप सभी को मालूम है कि पूरी आवर्त सारणी में, पूरी पीरियाडिक टेबल में ऑस्मियम एक ऐसा तत्व है, ऑस्मियम की बात करें तो वह एक ऐसा तत्व है जिसका घनत्व पूरे आवर्त सारणी में लगभग सबसे ज़्यादा है, तो ऑस्मियम इसका सही जवाब हो जाएगा। नंबर भारी धातु में भी आता है ऑस्मियम, तो ये आपका यहाँ पर सही जवाब हो जाएगा। निम्न में से प्रतिचुंबकीय है, भैया प्रतिचुंबकीय वो पदार्थ होते हैं जिसमें अयुग्मित इलेक्ट्रॉन नहीं पाए जाते। इसमें जो भी है जिसमें अयुग्मित इलेक्ट्रॉन नहीं पाया जाएगा वो प्रतिचुंबकीय होगा। अगर हम इसमें स्कैंडियम की बात करें तो स्कैंडियम का परमाणु क्रमांक 21 होता है। कितना होता है? 21। तो 21 परमाणु क्रमांक होने का मतलब डी में एक इलेक्ट्रॉन, एस में दो इलेक्ट्रॉन, तो एस का दो का दोनों निकल गया और डी का एक निकल गया, तो अब बाकी जो उसमें बचते हैं इलेक्ट्रॉन वो आपके बचेंगे 18, और 18 एक अक्रिय गैस का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास होता है और अ-, अक्रिय गैस में कोई भी इलेक्ट्रॉन अयुग्मित नहीं होता, यानी इस स्कैंडियम ट्रिपल प्लस में कोई भी अयुग्मित इलेक्ट्रॉन आपका नहीं आएगा, और जब इसमें कोई भी अयुग्मित इलेक्ट्रॉन नहीं आएगा तो इसका मतलब ये प्रतिचुंबकीय हो जाएगा, यहाँ एम एन रहेगा, तो मैग्नीज डबल प्लस। बाकी सबका अगर आप इलेक्ट्रॉन जो, जो ये आयन वाले अवस्था में सबका अगर आप इलेक्ट्रॉनिक विन्यास करके देखेंगे तो चाहे एक को ही अयुग्मित इलेक्ट्रॉन देखने को मिल जाए, उसमें अयुग्मित इलेक्ट्रॉन देखने को जरूर मिलेगा, वो सब अनुचुंबकीय होंगे। यहाँ सी, एस सी ट्रिपल प्लस यानी स्कैंडियम ट्रिपल प्लस जो है आपका प्रतिचुंबकीय है।
नंबर नेक्स्ट, निम्न में से अनुचुंबकीय है। देखिए जिंक डबल प्लस ये दो इलेक्ट्रॉन त्यागेगा तो इसके पास एक भी अयुग्मित इलेक्ट्रॉन नहीं बचेगा, ये बात ध्यान दीजिए, एक भी अयुग्मित इलेक्ट्रॉन नहीं बचेगा। उसके बाद यहाँ पर ए you plus बना रहा है, ए यू क्या बना रहा है, प्लस बना रहा है। फिर उसके बाद सी यू डबल प्लस है, ए जी प्लस है, तो इसमें से आपका कौन सा सही जवाब हो जाएगा? तो इसमें आप बताइए कौन सा सही जवाब हो जाएगा। तो यहाँ पर ए जी प्लस जो है ये आपका अनुचुंबकीय का यहाँ पर इसमें जो है गुण दिखाएगा, ए जी प्लस। हालांकि इसमें <clears throat> इस क्वेश्चन में हमको डाउट है, इसका थोड़ा सा आप लोग करके देखिएगा, इस क्वेश्चन को थोड़ा सा आप लोग जो है इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास करके देखिएगा। बाकी अति लघु उत्तरीय प्रश्न में मैं इस तरह के क्वेश्चन को जरूर आप सभी को पूरा समझाऊंगा, ठीक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इस आयन का जलीय विलयन रंगहीन होता है, तो कौन सा आयन ऐसा है जिसका जलीय विलयन क्या होता है, रंगहीन होता है? तो देखिए जिसमें अयुग्मित इलेक्ट्रॉन हो नहीं होंगे वही रंगहीन आएगा। तो स्कैंडियम ट्रिपल प्लस अभी ऊपर हमने चर्चा किया था, तो स्कैंडियम ट्रिपल प्लस इसका सही जवाब हो जाएगा। नंबर नेक्स्ट, निम्नलिखित में किस आयन में अयुग्मित इलेक्ट्रॉनों की संख्या शून्य है? देखिए क्रोमियम का 24 परमाणु क्रमांक होता है, दो इलेक्ट्रॉन निकलेगा तो दो इलेक्ट्रॉन निकलेगा तो उसके पास कितने बचेंगे, 22। तो 20 से जितना अधिक इलेक्ट्रॉन होता है वो डी में जाता है, तो दो इलेक्ट्रॉन बचा डी में तो दो, दो एक एक भरा जाएगा, ये अयुग्मित इलेक्ट्रॉन इसमें है। यहाँ 26 है तो दो इलेक्ट्रॉन निकल जाएगा तो इसमें भी अयुग्मित इलेक्ट्रॉन है। यहाँ 29 है तो दो इलेक्ट्रॉन निकल जाएगा, 27 आएगा, तो 27 यहाँ भी अयुग्मित इलेक्ट्रॉन है। जिंक में अयुग्मित इलेक्ट्रॉन नहीं है, मैं बार बार बोलता हूँ, जिंक डबल प्लस में अयुग्मित इलेक्ट्रॉन नहीं है। नंबर नेक्स्ट आपका है कि निम्न में से कौन सा तत्व उत्प्रेरकीय गुण प्रदर्शित करता है? तो देखिए इसमें अगर हम उत्प्रेरकीय गुण की बात करें तो ये सभी हो जाएंगे, क्योंकि उत्प्रेरकीय गुण की बात अगर यहाँ पर करें, सॉरी सभी नहीं होंगे। लेड जो है आपका दुर्बल धातु है, पी ब्लॉक से रिलेट, रिलेट करता है, ये जो है एस ब्लॉक से रिलेट करता है। उत्प्रेरकीय गुण जो है संक्रमण धातु रिप्रेजेंट करते हैं, तो संक्रमण धातु इसमें केवल आपका आयरन है, इसलिए आपका आयरन सही जवाब हो जाएगा, ठीक, ध्यान दीजिए। नंबर नेक्स्ट, रंगीन आयनों का निर्माण संभव होता है जब यौगिक में विद्यमान होते हैं। यौगिक में क्या विद्यमान होते हैं? अभी हमने बताया अयुग्मित इलेक्ट्रॉन जब यौगिक में विद्यमान होते हैं तभी रंगीन आयनों का बनना जो है संभव होता है, ये बात ध्यान दीजिए, या रंगीन यौगिकों का बनना। निम्न तत्वों में से लैंथेनाइड तत्व है, तो लैंथेनाइड तत्व कौन सा है? देखिए रेडियम जो है एक्टिनाइड श्रेणी में आएगा, ये आपका सी, ये सीजियम जो है, सीजियम, सीजियम की बात करें तो ये लैंथेनाइड श्रेणी में आपका आता है। ये, ये एक्टिनियम जो है एक्टिनाइड श्रेणी का हो जाएगा, जर्कोनियम जो है वो डी ब्लॉक का हो जाएगा। तो सीरियम यहाँ पर जो है सी, ये सीरियम बोलते हैं, सीजियम नहीं, सीरियम जो है आपका यहाँ पर लैंथेनाइड श्रेणी का तत्व माना जाएगा। सीरियम जो है लैंथेनाइड श्रेणी का तत्व जो है माना जाएगा। नंबर नेक्स्ट है, लैंथेनाइडों के लिए निम्नलिखित में से कौन सी ऑक्सीकरण अवस्था सभी में होती है? तो प्लस तीन रट लो भैया, ये आपका जो है इसका कौन सा जवाब सही हो जाएगा, ये वाला ऑप्शन जो है दूसरा प्लस तीन।
नंबर नेक्स्ट है कि लैंथेनाइड संकुचन के कारण पश्च लैंथेनाइड में, जो लैंथेनाइड संकुचन हुए उसके कारण पश्च लैंथेनाइड में जो है क्या होता है? तो चौथा ऑप्शन सभी, आनन ऊर्जा अधिक हो जाती है, घनत्व उच्च हो जाता है, आयनिक त्रिज्या कम हो जाती है, तो ये सारी चीज़ें जो हैं इसमें हो जाती हैं, इसलिए उपर्युक्त सभी वाला यहाँ पर ऑप्शन टिक होगा। और I hope कि आपको ये पूरा बहुत बहुत अच्छे से समझ में आ गया। ऐसे वीडियो के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much. जय हिंद, वंदे मातरम।